नमस्कार दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत है आप ही के अपने यूजूब चैनल में पित्र पक्ष यानि पित्रों की पूजा का पक्ष 21 सितंबर यानि मंगलवार के दिन से शुरू होकर 6 अक्टूबर बुद्वार के दिन तक चलेगा पित्र पक्ष पित्रों का ध्यान और तरपन विधी की जाती है जिसकी बज़े से हम दुनिया में है उनको याद किया जाता है गरुन पुरान में बताया गया है कि पित्रगण देवगणों के समान ही आशिरवाद और शाप देने की शमता रखते हैं इनकी प्रसनता से परिवार में उनती और सपलता आती है और नाराजगी से परिवार में कोई ना कोई परेशानी हमेजा ही बनी रहती है पित्रपक्ष का अंतिन दिन 6 अक्टूबर को होगा यानि कि बुद्वार का दिन होगा पित्रपक्ष का आरंब 21 सितंबर से हो चुका है लेकिन 20 सितंबर को शोष्ट पदी पूर्णिमा का शिराद आरंब हो जाता है पूर्णिमा के दिन अगस्त मुनी का तरपण करके उनको जल दिया जाता है और इसके बाद प्रति पता तिति यानि कि अश्विन मास की क्रिशन पक्ष की पहली तिति जो कि इस बार 21 सितंबर को है पित्रों को जल दिया जाएगा इसमें किसी भी पक्ष में जिस्तिती को ब्यक्ति की मिर्ति हुई हो उनके नाम से शराद और ब्रामन को बोजन करवाया जाता है जबकि पूरे पक्ष में उनके नाम का जल अरपण किया जाता है पित्र हमसे सदाही खुश रहें और हमारा परिवार हमेशा ही सुकसान्ती में बना रहे है इसके लिए हमें कुछ उपाय अवश्य करने चाहिए जिसकी जानकारी आपको वीडियो के माद्यम से मिल जाएगी दोस्तो पित्र पक्ष में किये गए कार्यों से आपके पित्रों का आश्रवास सदाही आपको प्रावत होता है ऐसा माना जाता है कि पित्र पक्ष में पित्र प्रसन होते हैं तो जीवन में आने वाली सभी बाधाएं दूर हो जाती हैं लेकिन जब पित्र नाराज होते हैं त तो कई प्रकार की पुरेशानियों का सामना भी आपको करना पड़ता है। जीवन में इस तरह के लक्षन अगर आपको दिखाई दे तो समझ लेना चाहिए कि आपके पित्र आपसे नाराज है। दोस्तों अगर आपकी जमापुंजी दीरे दीरे नश्ट होने लगी है। गर में तनाव और कले का माहौल बना रहता है। और घर के सदस्यों में हमेशा ही वाद विवाद की स्थिति बनी रहती है। तो आपको समझ लेना चाहिए कि आपके पित्र आपसे रुष्ट है। वह राणिसिक तनाव और अग्यात भै की स्थिति आपके साथ है। तो आपको ये अवश्य ही मान लेना चाहिए कि आपके पित्र आपसे रुष्ट है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपकुछ उपाई पित्र पक्ष के दोरान करते हैं तो आपके पित्र आपसे प्रसंद हो चुके हैं वे भी आपके उपर आशिरवाद देने लगेंगे। दोस्तो जाडू को साक्षात मा लक्षमी का ही रूप कहा जाता है और जाडू के प्रयोग को आपके भागे से जोड़ कर देखा जाता है। आम तोर पर सभी के घरों में जाडू पाई जाती है। जिस प्रकार से घर में आने वाली गंदगी को आम तोर पर घर में जाडू लगाकर घर से बाहर कर दिया जाता है। वहीं पर अगर आप कुछ खास उपाई करते हैं, कुछ खास बातों का ध्यान रखते हैं और कुछ नियमों का पालन करते हैं, तो आप अपने जीवन में आने वाली निर्धनता, गरीबी और दर्दृता को भी इस जाडू के माध्यम से अपने जीवन से बाहर कर सकते हैं। माना जाता है कि ज़ाडू के कुछ खास और छोटे-छोटे उपाय कर लेने से ही आपके घर में और आपके जीवन में कभी भी सुक और एशवरे की कमी नहीं रहती है। सास्त्रों में वर्णित है कि जिस घर के कोने कोने की सफाई होती है उस घर में सदाही लक्षमी वास करती है और घर के सभी वास्त दोस्त मिट करके घर में हमेशा खुशी भरा सकारत्मक वातावरण बना रहता है। दोस्तों वैसे तो ज़ाडू लगाने के धेरो नियम होते हैं अगर आप उन सभी का पालन करते हैं तो आपको माता लक्षमी की किरपा तो मिलती ही है लेकिन किसी भी कारण से अगर आप उन सभी नियमों का पालन नहीं भी कर पाते हैं तो कोई बात नहीं आज की इस वीडियो या वह कौन सी वस्तु है जिसे अगर आप अपने घर में रात्री के समय जाडू के नीचे दबा कर रख देते हैं तो माता लक्ष्मी की ऐसी अनुकमपा होती है कि आपके जीवन में धन की कोई कमी ही नहीं रहती है तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं कि ऐसी वह क् कौन सी छोटी-छोटी चीजे हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें और कमेंट बॉक्स में जै माता दी जै मालक्ष्मी एक बार अवश्य ऐसे कमेंट कर दें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर करें क्यो आपको अपने ज्यादू के नीचे रखनी चाहिए दोस्तो जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि ज्यादू को माता लक्ष्मी का हिप्रतीक माना जाता है माता लक्ष्मी स्वाक्षात रूप से ज्यादू में निवास करती है इसलिए आपको अपने घर में ज्यादू को बात और बताते हैं दोस्तों, कि तीन ज़डुका अगर आप गुप्त दान करते हैं, तो आपके घर में धन माया आने से कोई भी नहीं रोख सकता है, जियां दोस्तों, ये उपाय आपको विशेश रूप से किसी खास सायोग पर, कुछ खास तेवारों पर, जैसे होली, दिव घर में से कोई भी नई ज़डु को लेकर के, ब्रह्म मूरत में मंदिर के शीडियों पर रखे छोड़ कर आ जाएं, ये दान गुप्त होना चाहिए, इसके बारे में किसी को पता ना चले, इस परकार से आप इसका दान करें, पुराने समय में लोग ऐसा करते थे, कि जब उ परानी हो गई है, आगर आप उसका इस्तमाल फिर भी करते रहते हैं, तो इससे आपके घर में वास्त दो सुत्पन हो जाते हैं, साथी नकारतमक उरजाओं का परवा बढ़ने रखता है, साथी आपने देखा होगा, पुराने जमाने के लोग बताते हैं, कि पहले मंदिरों सफाई करते थे, अपने घर की जहडू से इस्तमाल करके मंदिरों सफाई करते थे, आज भी कुछ लोग करते हैं, तो आप देखेंगे कि उनके घर में हमेसा ही बरकत बनी रहती है, इसलिए आप भी गुप्त दान करें जहडू का, और साथी मंदिर में अवश्य दान करें, और मंदिर में साफ सफाई करें, और साथी अपनी जहडू को जो टूट टूट कर गिरने लगी है, पुरानी हो गई है, उसे आप उठा करके प्रवाहित कर दें, अपने घर से निकाल दें, ताकि आपके घर में किसी भी प्रकार का वास्तुदोस उत्पन ना करें, इसके अ आप अपने घर में पोचा लगाएं, जहडू लगाएं और पोचा लगाएं, तो आप खाज ज्यान रखें कि पोचा लगाने वाले पानी में थोड़ा सा नमक याफर फिटकरी अवर्स्य मिला लें, साथ ही जहां भी आप जहडू लगा रहें, ये देख लें कि आपके कही कोई जूटाय तो नहीं गिरा हुआ है, जूटन आदी तो नहीं गिरी हुई है, उसके उपर सीधे तोर से कभी भी आप जहडू ना लगाएं, क्योंकि दोस्तों आपको बताया था, कि जहडू को साखशात रूप से लक्षमी का परतीक माना जाता है, अगर आप जूटन प जो प्राचीन समय से चली आ रही है, जो भी कोई व्यक्ति इस मानता का पालन करता है, उसके जीवन में कभी भी दुख नहीं होते हैं, दर्जदरता नहीं होती है, उसका जीवन सुख और एश्वर से भरा ही रहता है, दोस्तों इसके अलावा कर आप चाहते हैं कि आपके घ कर आएं, तो उसके हैंडल पर आप कोई भी सफेद रंगा धागा या फिर जो कलावा होता है, या मोली जिसे कहते हैं, जो हवा नादी कोई पूजा करते वक्त अपने हाथ पर हम भांते हैं, उसे आप जाडू की हैंडल पर भांदे, ऐसा करने से माता लक्षमी सदैव आप अपनी घर में जाडू का इस्तमाल करें, उससे पहले आप पहली वर इस्तमाल करने से पहले एक बार जाडू को साफ पानी से दो करके उसे सुखा लें और उसके बाद ही आप इसे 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 प्रियोग के बारे में, इस प्रियोग को आप खास तोर प्रकार से आप अपना ल गर के मुख्य दर्वाजे के पास, यानि कि गर के अंदर से गर के मुख्य दर्वाजे के पास जाडू को लिटा कर रख दें, यह तो आपको पता ही है कि जाडू को कभी भी खड़ा नहीं रखते हैं, जाडू को हमेशा ही लिटा करके रखते हैं, तो आप जाडू को लिटा क करके रख दे और जड़ू के नीचे आप चारवफ दाने जीरे के डाल दे में. जीरा तो हर किशी over ब्राप्त होता ही है, हर किशीे पास होता है, साथी आप गिंती करके आप 11 दाने सूखे धनिये के भी डाल दे, यानिके साबू घनिये के डाल दे. आप बस थोड़ा सा जीरा और 11 दाने सुखे धनिये के डाल दें। खास तोर पर दोस्तों आपको ये प्रियोग रात तरी को ही करना है। आप इस प्रियोग को किसी भी दिन कर सकते हैं। सौंबार से लेकर के रवी बार तक आप किसी भी दिन से इस प्रियोग को सुरू करें और प्रति दिन करें। अब आपको क्या करना है कि अगले दिन सुबह उठकरके अपने घर में जब आप जाडू लगाएंगे तो आप उन जीरे और जो सुखे धनिये के दाने थे उसे भी घर के कुड़ा करकट के साथ ही बाहर निकाल करके जाडू के साथ फेंग दे। ऐसा माना जाता है कि आपके घर में जो भी नकारत्मक उर्जा थी, दरदरता थी, धन हाने होने के जो योग थे, वे सभी योग इस जाडू की गंदगी के साथ आपने अपने घर से बाहर निकाल दिये। और जिस घर में संपूर्ण रूप से सफाई होती है, वहाँ पर माता लक्षमी का निवास होता ही है, यही बात गरंथों में और शास्त्रों में लिखी गई है, इसलिए दोस्तों इस उपाय को जो भी व्यक्ति करता है, उसके जीवन से दरदरता का नास हमेशा के लिए हो जाता है, और माता लक्षमी का परवेश अवश्य ही होता है, जो भी कोई यह उपाय करता है, उसके घर में बरकत बढ़ती है, और सुक समर्दी आती है, तो दोस्तों आज की वीडियो में केवल इतना ही, कल फिर आप से मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ, तब त जय मालक्षमी, जय बजरंग बली